नमस्कार, BYJU'S exam prep IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है और आज हम 11 फरवरी के प्रमुख समाचारों पर आधारित कुछ प्रश्नों पर चर्चा करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का डेली क्विज। आज के प्रश्नों पर चर्चा करने से पहले एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आप सभी के लिए है। हमारे द्वारा 13 फरवरी को शाम के 4 बजे से एक वर्कशॉप का आयोजन किया जा रहा है, जहां पर सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी और उसकी रणनीति को लेकर के चर्चा किया जाएगा। और आपको ध्यान में रखना है कि CSE रैंक धारक के द्वारा यहां पर आपके साथ परीक्षा की रणनीति को लेकर के चर्चा किया जाएगा, जो कि आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपको ये ध्यान में रखना है कि इस वर्कशॉप में भाग लेने के लिए आपको एक रजिस्ट्रेशन करना होगा, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो जो भी स्टूडेंट सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और वे रणनीति को लेकर के अभी भी दुविधा में हैं, तो उनके लिए ये वर्कशॉप बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। तो ध्यान रखेंगे, 13 फरवरी को शाम के 4 बजे इस वर्कशॉप का आयोजन किया जाएगा और आप सभी रजिस्ट्रेशन करके इस वर्कशॉप में भाग ले सकते हैं। आइए अब आज के प्रश्नों पर चर्चा कर लेते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 है, यह उत्तर पश्चिमी तुर्की में स्थित एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर का महत्वपूर्ण जलमार्ग है। यह काला सागर को मरमारा सागर से जोड़ता है। जिस जलडमरू मध्य का वर्णन यहाँ पर किया जा रहा है वह है, और यहाँ पर आपको 4 ऑप्शन दिए गए हैं। आप यहाँ पर फिगर में देख सकते हैं, ये है सी ऑफ मरमारा और यहाँ पर है ब्लैक सी, और उसके बीच में बोस्फोरस स्ट्रेट है जो कि सी ऑफ मरमारा और ब्लैक सी को जोड़ रहा है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर होगा बोस्फोरस जलडमरू मध्य। तो याद रखिएगा, क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर है आपका ऑप्शन नंबर डी। तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये, और इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज आज के द हिंदू समाचार पत्र में आया है, जिसका शीर्षक है Russia launches Belarus military drill. तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि रूस और यूक्रेन के बीच में कुछ दिनों से संबंध खराब चल रहे हैं और यहाँ पर रसिया के द्वारा बेलारूस के साथ मिलकर के एक युद्धाभ्यास किया जा रहा है। और यहाँ पर न्यूज ये भी आया है कि रसिया के द्वारा अपने 6 वॉरशिप को बोस्फोरस स्ट्रेट के पास भेजा गया है, जिसको आधार बना करके यह क्वेश्चन आपके सामने रखा गया था। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है ये, इसको भी आप जरूर ध्यान से पढ़ लेंगे। आइए अब क्वेश्चन नंबर 2 पर चर्चा कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है, दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सही है? और यहाँ पर आपको 3 कथन दिए गए हैं। यहाँ पर पहला कथन है, One Ocean Summit का आयोजन यूनेस्को द्वारा विश्व बैंक के सहयोग से किया जाता है। तो यहाँ पर चर्चा हो रही है One Ocean Summit की, और आपको ध्यान में रखना है कि इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज कल के पीआईबी में आया है, जहां पर यह कहा गया है कि हमारे प्रधानमंत्री के द्वारा 11 फरवरी को One Ocean Summit में भाग लिया जाएगा। और अगर हम One Ocean Summit की बात करें तो यहाँ पर यह जानकारी दी गई है कि इसका आयोजन फ्रांस के द्वारा संयुक्त राष्ट्र और विश्व बैंक के सहयोग से फ्रांस के ब्रेस्ट में 9 से 11 फरवरी के दौरान किया जा रहा है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर पहला कथन गलत हो जाता है, जहां पर यह कहा गया है कि One Ocean Summit का आयोजन यूनेस्को द्वारा विश्व बैंक के सहयोग से किया जा रहा है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को। दूसरा कथन है, One Ocean Summit का एजेंडा अंतर्राष्ट्रीय सहयोग से एंटी पायरेसी को रोकना है। अगर हम इस न्यूज को ध्यान से पढ़ते हैं तो यहाँ पर इस शिखर सम्मेलन के उद्देश्यों को लेकर के चर्चा किया गया है और यहाँ पर कहा गया है कि इस शिखर सम्मेलन का उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय समुदाय को स्वस्थ एवं समावेशी समुद्री इकोसिस्टम के संरक्षण और समर्थन की दिशा में ठोस कार्रवाई के लिए प्रेरित करना है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर दूसरा कथन भी गलत हो जाता है। आइए देख लेते हैं तीसरे कथन को। तीसरा कथन है, यूनेस्को विलक्षण सागरीय स्थलों का संरक्षक है जो 232 समुद्री जैवमंडल भंडार और उत्कृष्ट सार्वभौमिक मूल्य के 50 सागरीय विश्व धरोहर स्थलों का संरक्षण करता है। तो यहाँ पर चर्चा हो रही है यूनेस्को की, और आप सभी को ध्यान में रखना है कि अगर हम यूनेस्को और महासागर के बीच में जो रिश्ता है उसकी बात करें तो आपको ध्यान में रखना है कि यूनेस्को महासागर के प्रभारी संयुक्त राष्ट्र एजेंसी है और आपको ध्यान में रखना है कि यूनेस्को के द्वारा एक अंतर सरकारी समुद्र विज्ञान आयोग, जिसे हम शॉर्ट में आईओसी के नाम से जानते हैं, उसकी स्थापना की गई थी 1960 में और इसमें 150 देश शामिल हैं। और यह आयोग समुद्र में बहुत सारे वैज्ञानिक अनुसंधान परियोजनाओं का समन्वय करता है, जैसे महासागर मानचित्रण, महासागर स्वास्थ्य निगरानी, सुनामी जोखिम निवारण इत्यादि। और यहां पर आपको यह भी ध्यान में रखना है कि यूनेस्को एक ऐसी एजेंसी है जो 232 समुद्री बायोस्फीयर रिजर्व और उत्कृष्ट सार्वभौमिक मूल्य के 50 समुद्री विश्व धरोहर स्थलों का संरक्षण भी करता है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहां पर तीसरा कथन सही हो जाता है और इसीलिए क्वेश्चन नंबर टू का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यहां पर सिर्फ तीसरा कथन ही सही है। तो इससे जुड़े हुए इस न्यूज को भी आप लोग जरूर ध्यान से पढ़ लेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है ये। आइए अब क्वेश्चन नंबर थ्री पर चर्चा कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, माधवाचार्य के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। और यहां पर आपको तीन कथन दिए गए हैं और आपसे पूछा जा रहा है कि उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन गलत है। यहां पर पहला कथन है, वे तत्ववाद के संस्थापक थे। तो आपको ध्यान में रखना है कि यहां पर चर्चा हो रही है माधवाचार्य की। और अगर हम माधवाचार्य की बात करें तो वे भक्ति आंदोलन के समय के सबसे महत्वपूर्ण दार्शनिकों में से एक थे और उन्हें तत्ववाद का प्रवर्तक माना जाता है। यानी कि यहां पर जो पहला कथन है वह पूरी तरीके से सही है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को। दूसरा कथन है, भक्ति आंदोलन के प्रणेता पुरंदरदास माधवाचार्य के दर्शन के अनुयायी थे। तो यहां पर यह कथन भी पूरी तरीके से सही है। आइए देख लेते हैं तीसरे कथन को। तीसरा कथन है, जन्म के समय उनका नाम इलाया पेरुमल था। आपको यह ध्यान में रखना है कि कुछ दिनों पहले ही हमने संत रामानुजाचार्य के ऊपर चर्चा किया था और मैंने आपको वहां पर बताया था कि संत रामानुजाचार्य को इलाया पेरुमल के नाम से भी जाना जाता था, जिसका अर्थ होता है दीप्तिमान। तो याद रखिएगा कि इलाया पेरुमल के नाम से संत रामानुजाचार्य को जाना जाता था। अगर हम माधवाचार्य की बात करें तो उन्हें पूर्ण प्रज्ञ और आनंद तीर्थ के नाम से जाना जाता था। इस नाम से उन्हें प्रसिद्धि मिली थी। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहां पर जो तीसरा कथन है वह गलत हो जाता है और इसलिए क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी। यहां पर सिर्फ तीसरा कथन ही गलत है, बाकी दोनों कथन सही हैं। इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज कल के पीआईबी में आया है, जिसका शीर्षक है प्रधानमंत्री ने माधव नवमी पर श्री माधवाचार्य को नमन किया, और इसी को आधार बनाकर यह क्वेश्चन आपके सामने रखा गया था। आइए अब क्वेश्चन नंबर फोर पर चर्चा कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, कृषि उड़ान 2.0 योजना के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? और यहां पर आपको तीन कथन दिए गए हैं। यहां पर पहला कथन है, इस योजना का उद्देश्य देश के उत्तर पूर्वी राज्यों, पहाड़ी और आदिवासी क्षेत्रों के कृषि उत्पादों के लिए निर्बाध हवाई परिवहन और संबंध रसद को सुनिश्चित करना है। तो यहां पर चर्चा हो रही है कृषि उड़ान 2.0 की, और आपको ध्यान में रखना है कि कृषि उड़ान 2.0 निर्बाध, किफायती, समयबद्ध हवाई परिवहन सुनिश्चित करने के उद्देश्य से 27 अक्टूबर 2021 को लॉन्च किया गया था। इसका उद्देश्य विशेष रूप से देश के पूर्वोत्तर, पर्वतीय और जनजातीय क्षेत्रों से पैदा होने वाले कृषि उत्पादों के लिए लॉजिस्टिक उपलब्ध कराना है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहां पर पहला कथन पूरी तरीके से सही है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को। दूसरा कथन है, यह योजना कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय द्वारा शुरू की गई थी। आपको ध्यान में रखना है कि कृषि उड़ान 2.0 नागरिक उड्डयन मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया था और यहां पर कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, मत्स्य पालन विभाग, पशुपालन और डेयरी विभाग, खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय, जनजातीय कार्य मंत्रालय, पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास मंत्रालय, नागरिक उड्डयन मंत्रालय के साथ मिलकर के काम कर रहे हैं। लेकिन आपको ध्यान में रखना है कि इस योजना का कार्यान्वयन नागरिक उड्डयन मंत्रालय के द्वारा किया जाता है और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहां पर दूसरा कथन गलत हो जाता है। आइए देख लेते हैं तीसरे कथन को। तीसरा कथन है, इस योजना की घोषणा वित्त मंत्री ने केंद्रीय बजट 2022-23 के दौरान की थी। मैंने आपको अभी बताया कि इस योजना की शुरुआत 27 अक्टूबर 2021 को हुआ था और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहां पर तीसरा कथन भी गलत हो जाता है। यानी कि क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी। यहां पर सिर्फ पहला कथन ही सही है, बाकी दोनों कथन गलत हैं। इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज कल के पीआईबी में आया है, जहां पर इस बात की जानकारी दी गई है कि कृषि उड़ान 2.0 स्कीम के तहत हमारे देश के 29 राज्यों को कवर किया गया है और इस स्कीम के कारण जो शेयर है एयर कैरेज का, मतलब हवा के रास्ते सामान की ढुलाई का, खास करके कृषि उत्पादों का, उसमें बढ़ोतरी देखी जा रही है। तो इस न्यूज को भी आप लोग जरूर ध्यान से पढ़ेंगे। आइए अब एक प्रीवियस क्वेश्चन पे चर्चा कर लेते हैं और यह क्वेश्चन 2019 में पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर फाइव है, भारत में किसी वाणिज्यिक बैंक की परिसंपत्ति में निम्नलिखित में से क्या शामिल नहीं है? और यहां पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है अग्रिम, दूसरा है जमा, तीसरा है निवेश, चौथा है मांग तथा अल्प सूचना मुद्रा। आपको ध्यान में रखना है कि जब हम वाणिज्यिक बैंक की परिसंपत्तियों के बारे में बातें करते हैं तो वहां पर जमा वाणिज्यिक बैंक का परिसंपत्ति नहीं माना जाता। यानी कि क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, जमा। आइए अब आज के तथ्य के ऊपर हम लोग चर्चा कर लेते हैं और आज के तथ्य में हम लोग चर्चा करेंगे डीप ओशियन मिशन की। इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज कल के पीआईबी में आया है, जहां पर इस मिशन को लेकर के चर्चा की गई है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये आपके लिए। और यहां पर यह बताया गया है कि इस मिशन के तहत पांच वर्षों में 4077 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे चरणबद्ध तरीके से। और यहां पर भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो डीप ओशियन मिशन के कार्यान्वयन के लिए पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के सहयोगियों में से एक है। यहां पर आपको ध्यान में रखना है कि डीप ओशियन मिशन पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के तहत लागू किया जा रहा है, यानी कि पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय इस मिशन को लागू करने वाला नोडल मंत्रालय होगा। इस मिशन के बहुत सारे उद्देश्य हैं।
उनमें से जो प्रमुख उद्देश्य हैं उनकी चर्चा मैं यहाँ पर कर देता हूँ। यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि इस मिशन में पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के तहत एक स्वायत्त संस्था यानी कि national institute of ocean technology के द्वारा तीन मानवों को 6000 मीटर समुद्र की गहराई तक ले जाने की क्षमता वाला एक मानवयुक्त पनडुब्बी विकसित करने का काम दिया गया है। और आपको यह ध्यान में रखना है कि ऐसी टेक्नोलॉजी दुनिया के कुछ चुनिंदा देशों के पास ही है। इस मिशन का मकसद पॉलीमेटालिक नोड्यूल्स को भी खोजना है, जो कि हमारे लिए काफी महत्वपूर्ण हो सकते हैं। यहाँ पर सरकार का यह भी कहना है कि इस योजना से समुद्री संसाधनों की खोज और समुद्री प्रौद्योगिकी के विकास में मदद मिलेगा। तो यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण मिशन है भारत सरकार का, जिसके उद्देश्यों से आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, इसलिए आपको ध्यान से इस मिशन के बारे में पूरी जानकारी ले लेना है। आशा करता हूं कि आपको आज का ये डेली क्विज पसंद आया होगा। सारे क्वेश्चंस बहुत ही महत्वपूर्ण समाचारों से जुड़े हुए हैं, आप इन सभी को रिवाइज कर लेंगे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप जरूर इसे लाइक करें, शेयर करें और दूसरों को भी सब्सक्राइब करने के लिए प्रेरित करें। तो मिलते हैं डेली क्विज के अगले अंक में, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।